केलास परवत ये एक ऐसा पहाड है जिस पे आज तक कई लोगों ने चड़ने की कोशिश की लेगिन वो सक्सेस नहीं उपाए उनके साथ कुछ ना कुछ ऐसा हो ही जाता है जिसके वज़ा से वो आज तक उपर नहीं चड़ पाए अब तक बस उस पहाड बर एक ही वेक्ति चड़ पाएं उनका नेम मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा मैं आपके इंफोमेशन के लिए बता दू कि दुनिया का सबसे उच्छा माउंटेन यानि कि माउंट एवरेश्ट जो की 8,848 मीटर उचा है और इस परवत पर लगबख 7,000 लोगों ने चड़ाई किये लेकिन के लास परवत जिस पर आज तक कोई भी नहीं चड़ पाया है वो माउंट एवरेश्ट से लगबख 2,000 मीटर छोटा है यानि कि 6,648 मीटर है लेकिन तभी भी आज तक इस पर कोई भी नहीं चड़ पाया है केवल एक इंसान को छोड़ कर कई लोगों का कहना है कि इस पर भगवान महादेव का निवास है इसलिए इस पर आज तक कोई भी नहीं चड़ पाया है और कई लोगों का ये भी कहना है कि अगर कोई इंसान ने अपने जिंदिगी में कोई भी पाप नहीं किया हो तो वही इंसान इसकी चोटी को छूप आ वही इंसान इस पर चड़ पाएगा। से भी ज़ादा है और माउंट एवरेश्ट का स्लोप उससे कम है यानि की 40 से 60 डिगरी के अंदर है इसलिए इसके उपर कोई भी चड़ पाता है। और धीरे धीरे उनके दिल के दड़कन कम हुई और उन्हें अच्छा मैसूस होने लगा। यही वो इनसान है जो आज तक उस परवत पर चड़ पाएं और वापस जिन्दा नीचे भी आएं और यही दुनिया के पहले इनसान थे जिन्नोंने कैलाश परवत की चोटी को चूटी को चूट कर दिखाया था। अगर आपको इनके बारे में और जानकारी जाननी है तो हमें बताना हम उस पर एक वीडियो आपके लिए जरूर लाएंगे। बल कैलाश परवत एक मिश्टी है और एक न एक दिन ये सौल्वड जरूर होगी। क्या आपको भी लगते कि आपको वहाँ जाना चाहिए मुझे जरूर बताना। इस वीडियो को लाइक और शेर करें और एसी वीडियो से जुड़े रहने के लिए अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आकन तबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में।